श्री राधे राधे। भक्तों, महान पुरुष अर्थात भगवान के प्यारे संत जन, भक्त जन जहाँ जहाँ होते हैं, विशेष विभूतियों के आविर्भाव होने पर वे सब अपने आप एकत्रित होने लग जाते हैं। और Prem Bhikshu Ji Maharaj का जब नाम संकीर्तन का प्रेम भरा आंदोलन चल रहा था, तो श्री देवरहा बाबा जी महाराज, जिनकी चरितावली मैं आपको सुना चुका हूँ, वो भी बहुत भाव से इनके साथ थे। आप चित्र में देख रहे होंगे, बीच में एक लंबे लंबे जटा वाले संत हैं, दुबले पतले से, वो देवरहा बाबा जी महाराज। उनके बगल में श्री प्रेम भिक्षु जी हैं। एक बार 1960 ईस्वी में वन गांव सीतामढ़ी में बोधायन ऋषि के आश्रम पर विशाल यज्ञ का आयोजन हुआ। यज्ञ में मुख्यता थी नाम संकीर्तन की। देश के कोने-कोने से बहुत संत महात्मा इस यज्ञ भूमि में पधारे थे। श्री Prem Bhikshu Ji Maharaj भी अपने कतिपय अंतरंग भक्तों के साथ वहां पहुंचकर भगवान नामामृत मधुर स्वर लहरियों के द्वारा बिखेर रहे थे। और आगंतुक भक्त एवं उपस्थित संत मंडली सभी लोग श्री Prem Bhikshu Ji Maharaj के स्वर से स्वर मिलाकर नाम धुन के परमानंद में निमग्न हो रहे थे। और भक्तों, उन दिनों विश्ववंद्य योगीराज श्री देवरहा बाबा जी बहुत प्रसिद्ध हो रहे थे। वो भी आए और यज्ञ मंडप में पधारे। यज्ञ के विभिन्न स्थलों के अवलोकनोपरांत जहाँ प्रेम भिक्षु महाराज जी का नाम धुन चल रहा था, वहाँ श्री देवरहा बाबा जी पहुँचे और लगातार एक स्वर से साधु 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 ऐसे पुकारना शुरू किया। महाराज श्री प्रेम भिक्षु जी भाव में नृत्य मग्न थे, नाच रहे थे तीव्रता से और हाथ ऊपर उठे हुए, पुतलियाँ आंखों की चढ़ी हुई, आंखों से आंसू की धार लगी हुई, शरीर में रोमांच और केश उनके अस्त व्यस्त खड़े से हो रहे थे और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उनके रोम रोम से भगवान नाम ध्वनि उच्चरित हो रही है। जब उनकी आंखें खुली तो देखा कि सम्मुख योगीराज श्री देवरहा बाबा खड़े हुए हैं। और जब प्रेम भिक्षु जी दंडवत प्रणाम करने को झुकने लगे थे, तुरंत देवरहा बाबा ने उनको पकड़ लिया और हृदय से लगा लिया, धरती पर दंडवत करने नहीं दिया। और देवरहा बाबा बोले प्रेम भिक्षु जी से, हे महान मानव, हे महामानव, आप धन्य हैं। आप जैसी देव स्वरूप आत्माएं जग के हित ही, जगत के हितार्थ ही अवतरित हुआ करती हैं। कलयुग के परमोच्च साधन नाम जप की सिद्धि प्राप्त करके आपने विलक्षण प्रतिभा अर्जित की है। आपकी दैवी शक्ति प्रत्यक्ष दिखलाई पड़ रही है। लोगों में आपने नामोन्माद का दिव्य मंत्र फूंक दिया है। कलिमल ग्रसित पाप पंक में फंसे असंख्य जीवों का कल्याण आप कर रहे हैं। नाम महाराज के द्वारा आप कल्याण कर रहे हैं सबका। बहुत बहुत बड़ाई किया देवरहा बाबा ने प्रेम भिक्षु जी की। तो प्रेम भिक्षु जी हाथ जोड़ के बोले, महाराज आप जैसे महान पुरुषों का आशीर्वाद है मेरे ऊपर। देवरहा बाबा से बोले, हे योगीराज, आपने अपनी सहज उदारता बस ये शब्द मुझे सुनाए। मैं तो प्रभु का नाम ही जानता हूँ और कुछ नहीं जानता हूँ, लेकिन आप तो योगीराज हैं, आप तो एक महान विभूति हैं। आपकी कृपा से बड़ी बड़ी योग शक्तियाँ प्राप्त हो जाती हैं साधकों को। आपका साम्राज्य योग का बहुत व्यापक है। घोर हिंसक जीव भी आपकी हिंसा, आपके पास पहुंच करके हिंसा वृत्ति को भूल जाता है और आपके ऊपर आक्रमण नहीं करता, शांत हो जाता है हिंसक जीव भी। आपकी हिंसा कैसे कर सकता? आप तो योग सिद्ध हैं।
और आप मेरा गुणगान कर रहे हैं, किंतु मैं जानता हूं कि आप स्वयं एक महान हैं, महान योगीराज हैं। देवरहा बाबा ने हृदय से लगा करके कहा, भगवान नाम की जो दिव्य शक्ति आप में प्रकट मुझे दिखलाई पड़ रही है, उसी के कारण मैंने आपकी बड़ाई की है। मैंने आपको प्रसन्न करने के लिए नहीं ये सब कहा है। मुझे दिखलाई पड़ रहा है कि भगवान के नाम की शक्ति आपके अंदर प्रकट होकर के जीवों का उद्धार कर रही है। और भक्तों, उसके बाद देवरहा बाबा और श्री Prem Bhikshu Ji Maharaj ने देर तक अध्यात्म चर्चा की। लगता था जैसे दोनों वेद के मूर्तिमंत स्वरूप हों। इस प्रकार उपस्थित जन समुदाय का महत अनुरंजन किया इन दोनों महापुरुषों ने। और देवरहा बाबा ने तो इनको कहा कि आप श्री चैतन्य महाप्रभु के जैसे अवतार हैं। और Prem Bhikshu जी ने देवरहा बाबा की जय जयकार की। दोनों ही महान पुरुषों ने एक दूसरे का गुणगान किया है भक्तों। और मैं आपको पहले सुना चुका हूँ कि उन दिनों प्रसिद्ध संत Prem Bhikshu जी ने पता किया तो देवरहा बाबा ने कहा, प्रभुदत्त ब्रह्मचारी आपसे मिलना चाहते हैं, वो भी एक महान पुरुष हैं। दोनों ही महान पुरुष मिले थे, गले लग करके मिले और भगवान के नाम के गान में मस्त हो गए। श्री Prem Bhikshu जी कहते थे कि भगवान नाम के उच्चारण करते समय हृदय गदगद हो जाए, आंखों से अश्रुपात होने लगे तथा शरीर में रोमांच हो, तब समझो कि नाम की सिद्धि हुई है। और वो नाम जापक की रक्षा करती है, वो नाम की शक्ति और सबका कल्याण करती है। वो तो यहाँ तक कहते थे कि जीवन का सदुपयोग श्री राम नाम का जप करने में ही है। प्रमाद बस इस अमूल्य समय को जो भगवान ने तुम्हारे जीवन के लिए दिया है, इसे बर्बाद नहीं करना चाहिए। भगवत भजन के वास्तविक मर्म को वही जान पाता है जिस पर करुणामय परमात्मा की पूर्ण दया होती है। Prem Bhikshu जी कहते थे, भक्ति भाव को सतत जागृत रखने के लिए निष्ठापूर्वक भगवान नाम का जप करते रहना चाहिए। महाराज जी अर्थात Prem Bhikshu जी का ये प्रेम भरा हुआ नाम संकीर्तन का यज्ञ आंदोलन का रूप धारण किया था। आंदोलन का तात्पर्य अशांति आप मत समझना, शांति और भक्ति का प्रवाह बहता था उसमें। सर्वत्र, हर दिशा में, हर क्षेत्र में गुजरात में तो हर जगह महाराज जी का नाम संकीर्तन व्यापक हो गया था। और सौराष्ट्र में, खासकर जामनगर में, उन दिनों सन पैंसठ की बात है, उन्नीस सौ पैंसठ में, जब पाकिस्तान ने भारत के ऊपर आक्रमण किया था, बड़े बड़े गोले छोड़े थे, बम। लोग घबरा गए थे कि जनता मर जाएगी। प्रेम भिक्षु जी ने कहा, आप लोग घबराओ मत, प्रभु का नाम आपकी रक्षा करेगा। और नाम संकीर्तन में सबको मस्त कर दिया। और वहाँ जनता की सुरक्षा भगवान के नाम के द्वारा हुई। बम तो गिराए थे पाकिस्तान ने, लेकिन खाली मकान पर बम गिरे थे जहाँ कोई नहीं था। अधिकतर लोग निकल निकल करके कीर्तन में सब चले गए थे। दीवार भी गिरी, लेकिन उसके पास में सोए हुए बच्चे एक भी नहीं दबे न मरे। ऐसी तमाम घटनाएं घटी थी कि जहाँ जहाँ नाम संकीर्तन महाराज जी का चल रहा था, उस समय सन पैंसठ में पाकिस्तान ने गोले छोड़े थे, लेकिन किसी को भी थोड़ी सी भी चोट नहीं लगने पाई थी। नाम की शक्ति प्रत्यक्ष लोगों ने ऐसा दर, देखा, दर्शन किया, नाम महाराज का बल देखा। भक्तों, महाराज जी कहते थे कि नाम संकीर्तन करने के कारण प्रभु के पाद पद्मों में दृढ़ अनुराग उत्पन्न हो जाता है। जिसका चित्त प्रेम से द्रवीभूत हो जाता है, वह उन्मत्त होकर खिलखिला के हंसता है, कभी कभी दहाड़ मार के रोता है, और कभी रोते रोते हू हू करके चिल्लाने लगता है, कभी गाने लगता है, कभी संसार की कोई परवाह किए बिना आनंद के उद्वेग में नृत्य करता है। और भक्तों, भक्ति ग्रंथों में भागवत आदि में भी लिखा हुआ है कि ऐसे भक्त धरती को पवित्र करते हैं। गीत्वाच मम नामानि नर्तयेन मम सन्निधौ इदं ब्रवीमि ते सत्यम क्रीतो हम तेन चार्जुन। हे अर्जुन, मेरे नाम को जो गा करके मुझे अपने पास देखकर मेरे सानिध्य में, अर्थात मेरा अनुभव करते हुए मेरे सानिध्य में नाम गाता हुआ जो नृत्य करता है, वो मुझे खरीद लेता है। ऐसा भगवान ने स्वयं कहा है कि उसके द्वारा जगत पावन होता है। और प्रेम भिक्षु जी की यही दशा थी।
वो जब कीर्तन करते थे तो नया आदमी तो घबरा जाता था कि पागल है बाबा क्या, और फिर खिलखिला के हंसते, फिर रोने लग जाते, दहाड़ मार के रोते, हू चिल्लाते, गाते, कभी उन्मत्त तो होकर के बेहोशी जैसी हालत होती, आंखें चढ़ी हुई, हाथ कभी ऊपर होते, कभी जोर से घूमते रहते, वस्त्रों की भी परवाह नहीं होती थी उनको, और उनके बाल खड़े हो जाते थे सब। ऐसे भ्रमण करते करते द्वारकापुरी पहुंचे हुए और द्वारकाधीश के दर्शन कर भाव विभोर हुए। हर्ष से आंखों से गंगा यमुना जैसी पावन वारिधारा प्रवाहित होने लगी। घंटों ध्यानस्थ रहे। संत और भगवान का मधुर मिलन हुआ और प्रभु से मौन वार्ता भी हुई, जिसमें इन्हें द्वारका के क्षेत्रों में नाम प्रचार एवं नाम अनुष्ठान करने की द्वारकाधीश की आज्ञा प्राप्त हुई। इस प्रकार से भगवान के निर्देश आदेश के अनुसार ये नामानुष्ठान में सभी को लगाए थे और खुद भी लगे थे। कृष्ण और राम में अभेद दृष्टि रखने वाले महाराज जी ने द्वारकाधीश के समक्ष विजय मंत्र श्री राम जय राम जय जय राम ये कीर्तन चालू किया था। तो द्वारका के पंडों को जब जानकारी मिली कि अरे ये तो श्री राम जय राम जय जय राम यहाँ कीर्तन हो रहा, तो भक्तों शुरू में उन्होंने बहुत विरोध किया कि ये मुरली मनोहर द्वारकाधीश जी का स्थान है, यहाँ राम का नाम नहीं चल सकता, ऐसा पंडों ने कहा था। और महाराज श्री के मुखमंडल पर मंद मुस्कुराहट नाच उठी, आंखों में अश्रु आ गए, गदगद कंठ से बोले, राम और कृष्ण में भेद कहाँ है? राम ही कृष्ण है और कृष्ण ही राम है। आहा, वो लावण्यमयी मूर्ति, श्याम सलोनी छवि प्रभु की, कर कमलों में मुरली, आहा, फिर वही श्यामल छवि हाथों में धनुष बाण। कृष्ण राम है, राम ही तो कृष्ण है। वाणी में इतना प्रेम था कि उपस्थित जन समूह पर जादू सा छा गया। महाराज जी की अमृतमयी वाणी में सारा भेद मानो खो गया।
जो लोग आग्रह कर रहे थे कि नहीं, द्वारका में तो राम नाम नहीं, कृष्ण नाम का कीर्तन होगा, वो सब प्रेम विभोर हो गए। करतल ध्वनि हुई सबों के मुख से एक साथ महावाणी गूंज उठी, श्री राम जय राम, जय जय राम। और महाराज जी भी मन ही मन वही ध्वनि गुनगुनाते रहे, कभी जोर से बोलते, कभी मन में बोलते। भक्तों, द्वारकाधीश के सानिध्य में प्रथम बार विजय मंत्र श्री राम जय राम जय जय राम गूंजा था। संत की स्वर लहरी ने एक अनोखा वातावरण उत्पन्न किया। इस नाम धुन संकीर्तन में वहाँ की जनता अत्यंत प्रभावित हुई। पहले कभी भी वहाँ ये राम नाम के कीर्तन नहीं होता था, कृष्ण नाम कीर्तन ही होता था, इसलिए लोगों को बड़ा अटपटा शुरू में लगा, लेकिन बाद में तो सब मतवाले हो गए नाम कीर्तन में। हजारों की संख्या में लोग उसमें भाग लेने लगे। सभी संकीर्तन की भाव समाधि में डूब गए। उन्होंने द्वारका वासियों को अविस्मरणीय अभूतपूर्व अनुभूति की झलक दिखा करके निहाल कर दिया। द्वारकाधीश का कार्यक्रम पूर्ण होने के बाद श्री Prem Bhikshu Ji Maharaj ने जमुना दास भाई के आग्रह पर जामनगर के लिए प्रस्थान किया। भक्त जमुना दास ने बड़े प्रेम से उन्हें अपने बगीचे में ठहराया। वहाँ पर जमीन के अंदर गुफा तथा रम्य और निर्जन वातावरण देखकर बड़े प्रसन्न हुए। वे वहाँ अनुष्ठान करने की इच्छा व्यक्त करते हुए जमुना दास से बोले, जमुना जी, प्रेम भिक्षु जी ने कहा, जमुना जी, मैं यहाँ विनय पत्रिका का पदानुष्ठान करना चाहता हूँ, आपकी क्या राय है, क्या विचार आपका? जमुना दास सहर्ष बोले, महाराज जी, ओहो भाग्य, आप यहाँ अनुष्ठान कर इस भूमि को पावन करें, दास को जो आज्ञा करेंगे शिरोधारी होगा। महाराज जी अनुष्ठान में बैठ गए। अनुष्ठान काल में वो मौन व्रत का पालन करते थे। ब्रह्म मुहूर्त में गुफा में प्रवेश करते, एक बजे अपराह्न बाहर आते और मात्र एक पाव उबली हुई मूंग ग्रहण करके पुनः गुफा में प्रवेश कर जाते तथा पाँच बजे शाम को बाहर आते। दर्शनार्थी भक्तों की भीड़ लगी रहती थी। पाँच बजे शाम को बाहर आकर कुछ काल रुक कर फिर गुफा में प्रवेश कर जाते हैं। दर्शनार्थी भक्तों की भीड़ लगी रहती, जिनमें जमुना भाई, गिरधर लाल जोशी और उनके साथी लोग प्रधान थे। महाराज जी अन्य चर्चा न करके उपस्थित भक्तों से श्री राम धुन ही करवाया करते थे। फालतू बात किसी से नहीं करनी, राम धुन बोलो।
इस तरह 108 दिनों तक यह अनुष्ठान चला और तब पूर्ण हुआ। श्री ओंकार दास जी महाराज ने अनुष्ठान की अवधि तक महाराज जी की सेवा अर्चा बहुत तन्मयता से की और नाम कीर्तन भी चलता रहा। एक रोज रात्रि में स्वप्न में हनुमान जी महाराज का आदेश प्राप्त हुआ कि तुम चौरासी लाख विजय मंत्र लिखित माला अर्पित करो। महाराज श्री इस कार्य में जुट गए। निर्धारित समय पर लिखित मंत्र की आपूर्ति हो जाए, इसलिए उन्होंने उत्कट प्रयास किया। उन्होंने बंबई, द्वारका, बिहार आदि के भक्तों को सूचना भेजी। जहां तहां से लिखित मंत्रों का आना शुरू हुआ। पूर्णाहुति के पांच रोज पूर्व ही अखंड नामधुन संकीर्तन प्रारंभ हुआ और पूज्य श्री के तन मन में अद्भुत अलौकिक शक्ति का संचार देखते बनता था। उनके नेत्रों से अविरल प्रेमाशु प्रवाह जारी रहता था। दर्शनार्थी भक्तों में अधिकांश लोगों ने उन्हें साक्षात महाबली हनुमान के रूप में देखा था। चौरासी लाख मंत्र अर्पण करने का संकल्प था, परंतु हनुमत कृपा से एक करोड़ अट्ठाईस लाख विजय मंत्र की भावांजलि श्री हनुमान जी की महाराज को श्री Prem Bhikshu Ji Maharaj ने अर्पित की। भक्तों, श्री राम जय राम जय जय राम, ये जो मंत्र है इसी को विजय मंत्र कहा जाता है। हनुमान जी महाराज की प्रेरणा से वहाँ का कार्यक्रम पूर्ण करने के बाद तेरह करोड़ लिखित विजय मंत्र एकत्र करने का संकल्प लिया और श्री बेट द्वारका में तेरह मास का अनुष्ठान प्रारंभ किया। हनुमान दांडी के ऊपर वाली मंजिल पर यह अनुष्ठान चल रहा था। हनुमान दांडी जागृत और सिद्ध स्थान है। वहाँ श्रद्धालु नर नारी प्रतिदिन हजारों की संख्या में दर्शनार्थ उपस्थित होते थे और बड़ी निष्ठा के साथ हनुमत अर्चा करते। भक्तों की मनोकामना महाबली हनुमान जी की कृपा से पूर्ण हो जाती थी। यह स्थान घोर जंगल के मध्य है भक्तों। अनुष्ठान के दस मास बीत गए, केवल दो करोड़ विजय मंत्र लिखे गए थे। शेष समय में बाकी मंत्रों का लिखा जाना असंभव था। महाराज श्री काष्ठ मौन का पालन कर रहे थे। अतः कुछ लोग विवश थे कि महाराज जी कैसे बोलें, क्या किया जाए, इनकी आवाज़ कीर्तन की सुनने को मिले। व्यवस्थापक भक्तों को चिंता सी होने लगी।
महाराज श्री मन ही मन कार्य के सफलतार्थ आर्त प्रार्थना कर रहे थे। अकस्मात काश्मीरी बाबा का ऊपर टंगा चित्रपट इनकी गोद में गिरा। महाराज जी का ध्यान टूटा तो आवाज आई, भक्त तू घबराता क्यों है? मैं आपको पहले बता चुका हूँ, काश्मीरी बाबा इनके गुरुदेव थे। और वो चित्र इनकी गोद में आया और आवाज़ सुनाई पड़ी, भक्त तू क्यों घबराता है? मुझ पर भरोसा रख, तेरा कार्य निर्विघ्न पूर्ण होगा। भक्तों, ये सब गुरुदेव के आशीर्वाद से कार्य निर्विघ्न हो रहा था, पूर्ण। दो माह के अंदर ही मंत्र लिखने का ऐसा प्रवाह चला कि पूर्णाहुति के रोज गिनती करने पर अठारह करोड़ मंत्र आ गए। श्री राम जय राम जय जय राम, इतना बोलने पर एक मंत्र होता है। ऐसे अठारह करोड़ मंत्र लिखे हुए आ गए। महाराज श्री के व्यक्तित्व से प्रभावित होकर मुसलमान भक्तों ने भी मंत्र लिखकर भेजा था। समापन समारोह के अवसर पर समीपस्थ गांव के हजारों नर नारी महाराज श्री के दर्शन के लिए उपस्थित हुए और दर्शन कर उन्होंने कृतार्थता का अनुभव किया। इस अनुष्ठान में महाराज जी के प्रधान सेवक श्री जयंती लाल और दामोदर पाद थे। और भक्तों, दीर्घकाल के अनुष्ठान के फलस्वरूप बेट द्वारका में पर्याप्त वर्षा हुई। वहाँ के लोगों का कहना है कि आज तक उतनी वर्षा कभी नहीं हुई। ये सब महातपस्वी श्री Prem Bhikshu Ji Maharaj के तप और उनके गुंजाए हुए विजय मंत्र का प्रभाव था। 18 अप्रैल 1961 में द्वारका में एक महान यज्ञ हुआ। दांडी हनुमान के अनुष्ठान काल में श्री महाराज जी का संकल्प तेरह करोड़ विजय मंत्र लिखने का था, परंतु 18 करोड़ विजय मंत्र एकत्र हो गए लिखे हुए। उन मंत्रों में प्रतिष्ठित शक्ति थी। उन मंत्रों को फिर प्रतिष्ठा करने का विचार हुआ। द्वारका में मंत्र मंदिर का निर्माण किया गया और उन मंत्रों को विधिपूर्वक प्रतिष्ठित किया गया। इस महोत्सव में भाग लेने के लिए बिहारपुर, बिहार जो मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर जो बिहार में है, वहाँ से सीतामढ़ी से, शिवहर से, चंपारण आदि क्षेत्रों से बहुत भक्त एकत्रित हुए थे। एक विशेष नाम महाराज का कार्यक्रम था भक्तों।
और महाराज जी ने गुजरात के लोगों को तो आनंदित किया ही, बाहर के लोगों ने भी आकर के वहाँ खूब आनंद लिया। और आगे कहाँ कहाँ कैसे क्या करते हैं महाराज जी, उस बात को मैं आगे आपको फिर सुनाऊंगा। आज महाराज जी को यहीं प्रणाम करके विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।